इतिहास और वर्तमान, जब इन कड़ियों को हम जोड़ते हैं तो आज के युवा, आज के जो कॉलेज के छात्र हैं, वो क्या सोच रखते हैं आज की राजनीति पर? क्या भविष्य उनको अपना दिखता है इस वर्तमान से? आइए उनसे बात करते हैं। कई हमारे साथ यहाँ पर लड़कियाँ भी हैं जो कैडेट्स हैं और हमारे साथ कुछ युवा भी यहाँ पर हैं जिन सबसे हम चर्चा करेंगे। जो आज की पॉलिटिक्स हो रही है उस पर आप लोगों को क्या लगता है? क्योंकि आपका ये वर्तमान है और आपको अपने भविष्य की तरफ देखना है, क्या दिखता है, क्या भरोसा होता है आज के नेताओं पर और जिस तरह से चुनावी राजनीति चल रही है?
जी, हमें होता है भरोसा। खासकर हमें ये देखना होता है कि हमारे साथ साथ हमारे देश के बारे में भी वो सोचे और युवाओं के बारे में अधिकतर सोचे। खास ये हो, हम लोग के साथ ऐसा होता है कि सब जब पॉलिटिक्स किया जाता है उस टाइम बोला जाता है कि हाँ हम सभी बच्चे के शिक्षा के बारे में सोच।
नहीं नहीं, अभी तो कह रहे हैं कि आरजेडी कह रही है हम 10 लाख नौकरी देंगे और एक बीजेपी कह रही है हम 19 लाख देंगे। अब आपको किस पर भरोसा होता है, कैसे विश्वास कीजिएगा, विश्वास होता है?
नहीं मैम, इस बारे में तो हम लोग नहीं बता सकते हैं क्योंकि हम लोग अपने पढ़ाई के क्षेत्र में चाहते हैं कि आगे बढ़े, हमारे जो भी नेता बने वो हम लोग के बारे में सोचे।
आप लोगों को क्या लगता है, किस पर भरोसा होता है और समझ में आ रही है आज की जो पॉलिटिक्स हो रही है उसको कितना क्लोजली आप लोग देखते हैं, क्या समझ में आता है?
देखिए, समझ में तो ऐसा आता है क्योंकि हमारे सामने ही सब कुछ हो रहा है। कोई भी जुमलेबाजी करेगा या फिर कोई भी एक बड़ा सपना दिखाएगा बिना किसी आधार का, तो वो ऐसा तो है नहीं कि हम लोग को बेवकूफ़ बना सकता है। लेकिन अभी सबसे बड़ा बात हो जाता है कि ऑप्शन नहीं मिल पाता है हमारे पास।
कौन जुमलेबाजी कर रहा है, आपको क्या समझ में आता है?
मौजूदा सरकार है या फिर पिछला सरकार, दोनों तो वैसे ही, दोनों के दोनों एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं। अभी यहाँ तक कि हम ये भी कह सकते हैं कि आज मान लीजिए चुनाव का दौर आया है, आज सभी लोग ग्राउंड में उतर चुके हैं, लेकिन इस पाँच साल के जब चुनाव खत्म हो जाता है, जीत के जब सत्ता आ जाती है, उसके बाद वो कोई आते नहीं कभी देखने।
ठीक है, आप लोग बताइए आपको क्या लगता है?
जी, जैसा कि आपने पहले भी जिक्र कर दिया उन्होंने कि कोई भी सरकार आए वो हमारे शिक्षा के बारे में सोचे, स्वास्थ्य के बारे में सोचे।
पॉलिटिक्स की जो स्थिति है क्या लगता है?
मैम क्या लगेगा जो हम लोग के लिए बस शिक्षा में हम लोग जैसे कि जिस क्षेत्र में है उस क्षेत्र में हमें हम पढ़े उसके बाद हमें जॉब मिले ऐसा नेता आना चाहिए शिक्षा में।
नौकरी सबसे बड़ी चिंता सबकी दिखाई देती है। मुझे बताइए आपके लिए विकास का क्या मतलब है?
मैम हम स्टूडेंट हैं तो स्टूडेंट के बारे में ही बात करेंगे तो हमारे लिए विकास का मतलब है कि तीन साल का बीए तीन साल में हो, चार साल में नहीं हो। आप पूरे बिहार में जितनी भी यूनिवर्सिटी है वहाँ जाके आप पता करें, तीन साल का बीए चार साल में, दो साल का एमए तीन साढ़े तीन साल में होता है। और यहाँ पे शोध का जो कार्यक्रम होता है वो भी समय से नहीं होता है मैडम। और जो विकास का ये बीस लाख नौकरी देना, दस लाख नौकरी देना, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दो करोड़ रोजगार 2014 में दे रहे थे, पंद्रह करोड़ रोजगार तो सिर्फ कोरोना छीन गया, ठीक है। तो ये सब मैडम यहाँ की
आप कह रहे हैं कि कोविड की वैक्सीन फ्री देंगे, कोविड का टीका फ्री देंगे अगर बीजेपी की सरकार आती है।
ये तो वो बोलने की बात है। अगर मतलब उनकी सरकार आएगी तो वो देंगे और नहीं आएगी तो नहीं देंगे। हम वोट करेंगे उनको तो देंगे। ये तो सौदा हो गया ना कि जो आप हमको वोट दीजिए, हम आपको कोविड फ्री में देंगे, कोविड का इंजेक्शन।
नहीं ये सब जुमलेबाजी है। वो कुछ नहीं देने वाले हैं।
तो ऐसी स्थिति में कैसे पसंद करेगा, किसको, कौन, कैसे कैसे तय होगा, फैसला कैसे होगा वोट का?
वोट का फैसला होगा ये जो विकास करेगा उसको देंगे हम लोग वोट।
यही तो मैं आपसे समझना चाह रही हूँ, आपके लिए विकास का क्या मतलब? मुझे लगता है कि भारतीय राजनीति में विकास जैसे शब्द का जो इस्तेमाल होता है, कुछ भी बोल दीजिए विकास करेंगे, विकास क्या है?
विकास हम लोग को शहर में अच्छी तकनीक दी जाए, स्मार्ट सिटी का जो घोषित किया गया था, यहाँ पे सड़क के बदले गड्ढे हैं।
यहाँ पे मैम जात पे वोट पड़ता है। कितना भी विकास का बात आप चार साल पांच साल कर लीजिए, जब आप वोट दबाने जाते हैं ना तो हम सवर्ण जाति के हो जाते हैं, कोई दलित जाति का हो जाता है, कोई पिछड़ी जाति का हो जाता है। सारे लोग जो माइग्रेट लोग, लेबर लोग आए थे, आज कोई मैडम उनके दर्द का बात कर रहा है कि वो लोग दो दो हजार एक एक हजार किलोमीटर पैदल चले थे। आज फिर भी आप उन्हीं से जाके बात करेगा तो वो भी उसी पैटर्न पे वोट दे रहे हैं कि हम किसी फलानी जाति।
आप बताइए।
जी मैम, मतलब ऐसा मतलब हो ना, मतलब ऐसा पार्टी मतलब हम लोग का सुविधा करे, हम लोग का अच्छा एजुकेशन दे, हम लोग को मतलब अच्छा जॉब दे आगे चल के, हम लोग यही चाहते हैं मैम।
लेकिन क्या जो नेता धर्म जाति के आधार पर बांटते हैं उसमें जनता पर असर हुआ है? आपको लगता है कि एक एक बंटवारा, एक बिखराव है समाज में?
यस मैम है।
यस मैम, अभी जो राजनीति हो रही है वो बेसिकली धर्म की राजनीति ही कह सकते हैं, क्योंकि जो भी जो अपर कास्ट लोअर कास्ट जो भी है वो ये नहीं देखते कि हमारे लिए काम कौन कर रहा है, कौन हमारे डेवलपमेंट के लिए काम कर रहा है। वो मोस्ट प्रोबेबली जो रूरल एरियाज है मैम, वहाँ जो लोग इलिटरेट होते हैं उनको आइदर लोग मैनिपुलेट करते हैं कि अरे नहीं नहीं ये तो तुम्हारे कास्ट के, तुमको इनको वोट देना चाहिए। और चाहे ये स्ट्रैटेजी एक तो वो लेके आते हैं कि हम आपको ये देंगे वो देंगे, बट ऐसा कुछ होता नहीं है। वो बस इलेक्शन टाइम के लिए ये स्ट्रैटेजी आती है, उसके बाद वो खत्म हो जाता है और लोग इन्हीं बात से मैनिपुलेट होते हैं कि वो हमारी कास्ट है तो हम उनको सपोर्ट करेंगे। तो बेसिकली।
ठीक है, आप बताइए आपको क्या लगता है धर्म और जाति की जो बात आई और नौकरियों का जो मुद्दा है युवाओं के लिए?
धर्म और जाति के आधार पर तो बिहार में वोटिंग शुरू से ही होते आ रहा है, ये तो पुराना परंपरा चला आ रहा है। लेकिन मेरा मानना है कि विकास के नाम पर पिछले कुछ पंद्रह साल से यहाँ विकास के नाम पर सिर्फ सड़क बन रहे हैं।
नमस्कार, मैं हूं Anjana Om Kashyap. हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए Aaj Tak, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।